क्या आप भूतिया चीजों को खरीदना चाहोगे? क्या आप भी सुपर पावर वाली शक्तियों को पाना चाहते हो या फिर इस तरह के अतरंगी अनोखे प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं? तो स्वागत है जी आप सभी का हमारी इस अनमोल कमाल की वीडियो में, जहां खास आपके लिए कुछ मजेदार होश उड़ा देने वाले प्रोडक्ट लेकर आए हैं, जो कि अमेजन और फ्लिपकार्ट से खरीदने को मिल जाते हैं। तो दिल थाम कर हमारी इस सवारी के एक डिब्बे को छोड़कर पीछे बैठ जाइए, क्योंकि आज तगड़ा वाला तूफान आने वाला है। तो जल्दी से इसी तूफान में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। क्या आप भूतों में विश्वास रखते हो? नहीं तो जरा इधर देखो, इसे देखने के बाद आपकी भी कम कभी छूटने लगेगी। जी हाँ, ये एक भूतिया बॉक्स है जिसमें रखी ये बॉल भूतिया तरीके से ना जाने कैसे बस इस बॉक्स को बंद करते ही ग्लास में चली जाती है, जो कि लिटरली आपको ही नहीं हर किसी को कपाने के लिए काफी है। बस आपको अपने भाई बहन या फिर रिलेटिव्स को दिखाना होगा कि ये उसकी जुड़वा बहन है, और जैसे ही इस बॉल को ग्लास में डालते हैं तो उस बॉक्स में भी इसकी जुड़वा बॉल ग्लास में चली जाती है, जो कि सच में यार चौंकाने वाला मैजिक है, जिसका राज अगर आप जानना चाहते हैं तो बने रहिए इस कमाल की वीडियो में। तो यार मैजिक तो देख लेंगे, लेकिन अब जरा इस अनोखी चीज को देखो <laughs> जो दिखने में हमारे पैर शेप में आने वाला एक मजेदार प्रोडक्ट है, जिसमें आप अपनी सीक्रेट या इम्पोर्टेंट चीज को स्टोर रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर गजब की चीज ये है कि इसके सीक्रेट बॉक्स को ढूंढने के लिए आपको अपना दिमाग खपाना होगा। ये एक तरह का पजल है जिसे देखो सबसे पहले यहाँ से और फिर यहाँ से खोलने पर इसका सीक्रेट बॉक्स खुल जाता है, जिसे देखकर सच में यार हर कोई हैरान होने वाला है, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से परचेज करने को मिल जाता है। आपने डॉक्टर स्ट्रेंज को तो देखा ही होगा, क्या कभी आपने सोचा है कि ये कैसे कुछ स्ट्रेंज रेड स्पेस को ट्विस्ट और टर्न कर लेता है जब भी वह टाइम ट्रेवल करता है? क्या आप भी ऐसा ही कोई जादुई स्पेयर को पाना चाहते हैं? तो गाइज आप इस प्रोजेक्टर को खरीद सकते हैं, जो कि फैन की तरह स्पिन करता हुआ प्रोजेक्शन बनाता है, जो कि लिटरली डॉक्टर स्ट्रेंज के रेड स्पेस जैसा ही दिखाई देता है, जिसे आप भी इस तरह के प्रोजेक्टर को खरीद कर कहीं कमाल के जादुई इफेक्ट हवा में क्रिएट कर सकते हैं। हे, क्या आपका भी दिमाग इस बड़ी सी साइज वाली बॉल को देखकर चकरा गया, जिसे लिटरली आप लोग अपने फैमिली मेंबर के साथ आउटडोर में कुछ इस तरह से मस्ती करने के लिए खरीद सकते हैं, जिसमें सच में यार बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। जिस पर आप कूदो या फिर इसे उछालो या फिर डिसुम डिसुम करो, आपके दोस्त सच में यार काफी मस्ती करने वाले हैं, जो कि आपको पंद्रह सौ से दो हजार रुपए में खरीदने को मिल जाता है, जो आपके लिए पैसा वसूल साबित हो सकता है। एक अनोखी चीज देखोगे जो कि आपके दिमाग तक को हिला दे। जी हाँ बिल्कुल, ये जो Hand Boiler है इसे देखो, जैसे ही आप इसे टच करते हो तो यहाँ देखो इसमें भरा लिक्विड बॉयल होने लगता है। क्या ही गजब का प्रोडक्ट है यार ये, जो कि थर्मोडायनामिक पर काम करता है। क्या आप जानते हैं क्या होता है थर्मोडायनामिक? तो कमेंट करके जरूर से बताइएगा। वैसे इसे आप जहाँ से भी टच करोगे तो इसमें भरा लिक्विड कुछ इस तरह से बॉयल होने लगेगा, जिसे आप भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से पाँच सौ से हजार रुपए में परचेज कर सकते हैं। ये अजीब सी चीज क्या है? <laughs> रोटी। लेकिन ये क्या, इसे तो ये लोग ब्लैंकेट समझकर ओढ़ लिए। जी हाँ गाइस, ये दरअसल रोटी की डिजाइन में आने वाला Funny Blanket है, जिसे देखकर लिटरली हर कोई दंग होने वाला है। बस इसे रोटी समझकर खाने से बचे रहना, नहीं तो पोपट आपका ही होने वाला है। हाई क्वालिटी और स्किन फ्रेंडली इस ब्लैंकेट को आप टॉवल के साथ साथ सोफा, बेड, पेट ब्लैंकेट की तरह यूज करने या फिर ट्रेवलिंग पर ये आपके काफी काम आने वाला मजेदार ब्लैंकेट हो सकता है, जो कि आपको पंद्रह सौ रुपए में खरीदने को मिल जाता है।
आपने अभी तक हर तरह की इलेक्ट्रिक स्कूटी तो देखी होगी, लेकिन अब जरा इस ज़बरदस्त फाडू स्कूटर को भी देख लीजिए, जिसको देखकर ही हम जैसे लोग लड्डू लड्डू हो जाए। इसका डिज़ाइन और लाइटिंग तो देखो यार, आहा, क्या ही गजब कूल नज़र आ रहे हैं, जो कि दुनिया की सबसे तेज फास्ट Electric Scooter के रूप में अपना नाम कायम रखती है, जो कि 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल सकती है, जो कि किसी एवरेज कार की स्पीड से भी काफ़ी तेज भाग सकती है, जो कि सच में यार किसी सुपरिस्टिक स्कूटर की तरह ही नज़र आता है, जिसे आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर परचेज कर सकते हैं। ये वायर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये आपके दिमाग को हिला देने वाला एक ज़बरदस्त प्रोडक्ट है, जिसे आप कितना भी खींचो, इन दोनों वायर्स को एक दूसरे से जुदा करने में आपकी हालत खराब हो जाएगी। <laughs> दिखने में तो ये कोई मैजिकल प्रोडक्ट से लगते हैं, लेकिन ये सब कमाल हमारे इस इल्यूजन वाले वायर का है, जिसे आप भी खरीद कर अपने दोस्तों के सामने ये Magic Trick आजमा सकते हैं, जिसकी पूरी डिटेल्स आपको इसके बॉक्स पर देखने को मिल जाएगी, जिसे आप पाँच सौ से हज़ार रुपए में परचेज कर सकते हैं। ये क्या भला है जनाब? <laughs> जरा इस कफलिंस को देखिए, ऐसा भी कोई कफलिंस आता है जो कि सेम डिटो लाइटर का काम करे। अरे वाह, ये तो सच में यार ज़बरदस्त चीज़ है। अब कहीं पर भी हमें लाइटर को अलग से कैरी करने की ज़रूरत ही नहीं है। यही आपके बड़े ही काम की गजब की कफलिंस साबित हो सकती है, जिसे आप कहीं पर भी कभी भी इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से हज़ार रुपए में परचेज कर सकते हैं। ये जो आप पेन देख रहे हैं, इसे गलती से भी कोई छोटा मोटा पेन बिल्कुल भी मत समझिएगा। ये स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है अपने सीक्रेट मैसेज को पास करने के लिए। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। इस पेन के सबसे आगे वाला पार्ट यानी कि पेन इंक तो बिल्कुल रियल है, लेकिन इसके अंदर आपको इनविजिबल इंक के साथ ही सीक्रेट मैसेज कंपार्टमेंट भी मिल जाता है, जिस पर कुछ भी लिखकर इसके यूवी लाइट से हिडन मैसेज को रिवील कर सकते हैं, जो कि सच में यार स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा, जिसे आप भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से पंद्रह सौ रुपए में परचेज कर सकते हैं। गाइस जरा इसे देखो, इतना बड़ा कान <laughs> लेकिन ये कान किस काम आएगा? तो गाइस ये आपके फोन के लिए बनाया गया काफी जबरदस्त केस है, जिसे उन लोगों के लिए बनाया गया है जो कि फोन केस को यूनिक बनाना चाहते हैं और जल्दी बोर हो जाते हैं। तो डेफिनेटली मजेदार फनी केस आपके फोन के लिए हो सकता है, जिसे देखकर आसपास के लोग भी सोचेंगे इन जनाब को क्या दुख है जिनके कान इतने बड़े हैं। लिटरली यार इसमें बहुत मजा आने वाला है, जिसे आप हजार से दो हजार रुपए में परचेज कर सकते हैं। पूप, इसे तो देखकर मुझे भी काफी हँसी आई, भला ये कैसा गेम हो गया। इस गेम को आप अपनी फैमिली मेंबर या दोस्तों के साथ फन करते हुए खेल सकते हैं, जिसे आपको इसे डाइस को रोल करके जो भी आपके खाते में आएँगे उतनी ही बार प्लंजर को पुश करना होगा और एक पॉइंट पर ये पूप उछल कर हवा में लहराती है। बस इसी मौके का इंतजार करते हुए आपको सबसे पहले इसे कैच करना होगा, मतलब जो भी इस पूप को सबसे पहले कैच करेगा वही इस गेम का विनर कहलाता है। लिटरली यार काफी फनी इस गेम को आप किसके साथ खेलना चाहोगे, कमेंट करके जरूर से बताना। यार आज की दुनिया में किसी ना किसी के पास लाइटर तो होती है, और क्या आप जानते हैं कुछ ऐसे भी लाइटर होती है जिनसे लोग जासूसी करते हैं। जी हाँ गाइस, ये लाइटर होने के साथ ही काफी काम का डिवाइस आपके लिए हो सकता है, जिसमें आपको स्पाई कैमरा लगा हुआ देखने को मिल जाता है। साथ ही फोटो वीडियो को सेव करने के लिए इसमें मेमोरी कार्ड स्लॉट भी दिया गया है, जिससे आप किसी की भी जासूसी कर उसे एविडेंस के तौर पर इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जो कि हजार से पंद्रह सौ रुपए में खरीदने को मिल जाता है।
क्या आप भी अपनी आंखों से धोखा खाना चाहते हैं तो ले आइए इस प्यारे से रियल पेट को, जो कि आपके साथ खेलता हुआ प्यारी सी क्यूट साउंड से आपका मन मोह लेगा, जिसकी खासियत ये है कि ये एक रोबोटिक पेट है। जी हाँ, दिखने में आपको एक रियल पेट जैसा ही लगा होगा, जिसके सॉफ्ट फर इसे रियलिस्टिक बनाते हैं और इसे इसके ओरिजिनल चार्जर में रखकर चार्ज कर सकते हैं, जो लिटरली काफी प्यारा दिखाई देता है, जिसमें टच सेंसर, माइक्रोफोन, जायरो के साथ एक्सेलरोमीटर और ब्लूटूथ जैसे कमाल के फीचर आपको इसे खरीदने को मजबूर कर देते हैं, जिसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं। क्या आपको भी पपेट बहुत ज़्यादा पसंद है? तो ये फिंगर वाला पपेट लिटरली आपके दोस्तों का पोपट बनाने के लिए एक ज़बरदस्त प्रोडक्ट आपके लिए हो सकता है, जिसमें आपको फोर पो यानी कि पंजे और साथ ही एक हेड अपने पसंदीदा एनिमल में खरीदने को मिल जाता है, जिसे आप अपने हाथों की अंगुलियों में इस तरह से पहनकर किसी के साथ प्रैंक करके पोपट भी बना सकते हैं, या इस तरह से ड्रामा करने में भी काफी मजा आएगा, जिसे आप भिन्न भिन्न एनिमल के रूप में पाँच सौ रुपए में परचेज कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप अपने भाई बहनों या फ्रेंड्स के साथ भयंकर वाला प्रैंक करना चाहते हैं तो इस तरह के काफी तरह के रिमोट से चलने वाले कीड़े मकोड़ों को परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको एक से बढ़कर एक खतरनाक कीड़े मकोड़े मिल जाते हैं, जिन्हें देखकर अच्छे खासे इंसानों की भी बोलती बंद हो जाती है, जो कि आपको 200 से 300 रुपए में खरीदने को मिल जाते हैं। वैसे क्या कभी आपने इस तरह से किसी के साथ प्रैंक किया है तो हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा। देखो, अभी कल ही की बात है, मेरी दो तीन साल छोटी बहन होली की पार्टी में न जाने कहाँ खेलते हुए गुम हो गई। ऐसी कई बार घटनाएं होती ही रहती है, तो अगर आप इस तरह की घटना से बचना चाहते हैं तो इस तरह का Child safety harness को परचेज कर सकते हैं, जो कि आपके छोटे बच्चे भाई बहनों को आपसे दूर होने से बचाएगा। अब ऐसे में आप मस्ती भी कर सकते हैं, जिसे आप तीन सौ से चार सौ रुपए में परचेज कर पाएंगे। उड़ता हुआ ये उल्लू भी लिटरली हर किसी को लुभाने वाला एक कमाल का प्रोडक्ट है, जिसकी 100 प्लस साउंड और इंटरेक्शन करने की अदा पर आप ही नहीं हर कोई मरने वाला है, जिसे आप उड़ना, खाना खाना जैसी एक्टिविटी सिखा सकते हैं, जिसमें रात के समय में इसकी चमकती हुई लाइट इसे और भी खूबसूरत बनाती है, जिसे टच करने पर यह रेस्पॉन्ड भी करता है, जिसे खरीदने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं, जहाँ से आप इसे तीन से चार हजार रुपये में परचेज कर पाएंगे। गेमिंग के शौकीन लोगों के लिए बनाया गया ये आर्केड गेम भी काफी जबरदस्त चीज है, जिसके किट में आपको सिक्स स्टील बॉल्स, एक काउंटर टाइमर के साथ इलेक्ट्रॉनिक एलईडी स्कोर बोर्ड और साथ ही गेम को सुपर डुपर बनाने के लिए आर्केड साउंड इफेक्ट भी दिया गया है, जिसमें हर एक प्लेयर के पास 60 सेकंड होते हैं। इन 60 सेकंड में जो भी प्लेयर हाई स्कोर करता है वो इस गेम का विनर बन जाता है, जिसमें आप टू टाइप से इस तरह से खेल पाएंगे, जो कि आपको हजार से पंद्रह सौ रुपए में खरीदने को मिल जाता है। क्या आप भी इस तरह से चीजों को किसी ट्रांसपेरेंट बॉक्स में स्टोर रखना चाहते हैं तो इसे देखो, यह इपोक्सी रेजिन का जबरदस्त कॉम्बिनेशन, जिसे अपने मनचाहे मोल्ड में रखकर मिक्स किया जाता है, जिसे कुछ इस तरह का वाटर जैसा कंपोजिशन तैयार होता है। लेकिन हाँ, यहाँ पर बबल्स बिल्कुल भी पैदा नहीं होते, अगर हो भी जाते हैं तो इसे इजीली हेयर ड्रायर से हीट करके रिमूव किया जा सकता है। और फिर देखो क्या ही गजब की चीज दिखाई देती है, ऐसा लगता है जैसे मानो कोई चीज ट्रांसपेरेंट बॉक्स में फंस गई हो, जिसे आप भी इपोक्सी रेजिन से क्रिएट कर सकते हैं, जिसे परचेज करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। ये दुनिया का सबसे छोटा आरसी ब्लिम्प है, जिसकी सहायता से आप इस तरह से बैलून्स को हवा में अपने मुताबिक कंट्रोल करके उड़ा सकते हैं। बस सिर्फ आपको इसे अटैच करना होगा और अपने मोबाइल में एप्लीकेशन डाउनलोड करके कुछ इस तरह से इसे हवा में उड़ाकर इसके मजे ले सकते हैं, जिसमें आपको चार्जिंग पोर्ट और ऑन ऑफ करने का स्विच मिल जाता है, जो कि आपको तीन से चार हजार रुपए में परचेज करने को मिल जाएगा।
अरे बाप रे, ये क्या, एक बर्ड पिंजरे में कैद है। हम्म, चलो इसे निकालते हैं। लेकिन रुको, यहाँ थोड़ा सा ट्विस्ट है। ये जो बर्ड आपको दिख रहा है इसे अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हुए निकालना है, जो लिटरली हर किसी के लिए पॉसिबल भी नहीं है। तो क्या आप इस बर्ड को आजाद करने का ट्राई करना चाहोगे? बेशक ये आजाद हो ना हो, लेकिन गाइस इस पजल को सोल्व करने में आपके दिमाग की अच्छी खासी एक्सरसाइज होने वाली है, जिसे ट्राई करने के लिए आप पंद्रह सौ रुपए में इसे परचेज कर सकते हैं। तो गाइज क्या सोचा, पता चला इस भूतिया बॉल का कि कैसे चोरी चोरी चुपके चुपके इस ग्लास में पहुंच जाती है। आई थिंक 95% लोगों का इसका राज अभी तक नहीं पता चला। अगर आप भी उन्हीं 90% में हो तो कमेंट करके जरूर से बताइएगा। तो आप जानते हैं इसका सीक्रेट। अगर आपने ध्यान दिया हो तो ये जादूगर वहां से कुछ देर के लिए इसकी जुड़वा बॉल की तरफ खेल चालू कर देते हैं और यहीं से शुरू होता है खेल। जी हाँ जनाब, ये जादूगर वहां से इस बॉल को इनविजिबल थ्रेड से अपने पेन या फिर कपड़े से बांध देते हैं और जब ये इसकी जुड़वा बॉल के साथ खेल चालू करते हैं तो इसी इनविजिबल थ्रेड को अपने हाथ से खींचकर बॉल को एक जगह से दूसरी जगह इस होल के माध्यम से इस थ्रेड के होल में पहुंचा देते हैं और इस तरह से हमारे साथ हो जाता है भूतियापा, जिसे देखकर हमें डर लग रहा होता है वो तो भाई साहब आंखों का धोखा होता है। और ऐसे धोखों से बचते रहने और सीखने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप में से 86% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है यार, हद है यार। अगर आप लोग कर लिए होते तो फैमिली 2 मिलियन क्रॉस कर चुकी होती। तो सोच क्या रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब करो और फिर मिलते हैं हमारी नेक्स्ट और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।